देवरानी जेठानी। ये कहानी है देवरानी कनिका और जेठानी नूपुर की। कनिका बहुत ही घमंडी और अकड़ू स्वभाव की होती है, वहीं नूपुर सीधी, सरल और नेक स्वभाव की। देवरानी कनिका का बेटा यश एक बड़े इंग्लिश स्कूल में पढ़ने जाता है, तो वहीं जेठानी नूपुर का बेटा श्लोक एक हिंदी स्कूल में। एक रोज,
माँ, माँ ये देखो, मैंने आज एक कविता को बहुत अच्छे से सुनाया पूरी कक्षा में, इसलिए टीचर ने मुझे ये दो टॉफी दी है।
शाबाश बेटा, बहुत खूब बेटा, यूं ही तरक्की करते रहो, जुग जुग जियो।
मम्मी, चॉकलेट ड्रिंक भिजवा दो मेरे रूम में, मैं वीडियो गेम खेलने जा रहा हूँ। माँ, मैं होमवर्क करने जा रहा हूँ।
श्लोक की ये बात सुनकर कनिका को जलन महसूस होती है और वो कहती है,
मेरा बेटा तो एक बड़े और पॉश इंग्लिश स्कूल में जाता है, बाकी लोग तो बस कविता ही बोलते रह जाएंगे। <laughs> मेरा बेटा बहुत बड़ा तीर मारेगा।
कविता ऐसे ही हर पल बस अपने बेटे की इंग्लिश स्कूल से नूपुर को नीचा दिखाती रहती और खुद को बड़ा साबित करती रहती, लेकिन नूपुर को इस सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता और वो कुछ ना बोलकर चुप ही रहती। जहां कनिका अपने बेटे के हर फालतू के शौक को पूरा करके स्कूल में ढेर सारा पैसा लगाती, तो वहीं नूपुर अपने बेटे के साथ बैठकर उसकी पढ़ाई पर ध्यान देती। श्लोक बच्चा, ये ऐसे नहीं लिखते, इस पे ऊ की मात्रा लगाओ, तभी जाकर ये शब्द सरल और शुद्ध बनेगा, वरना इसे लोग अलग अंदाज में पुकारेंगे। परमेश्वरी और ससुर इंदर नूपुर के कमरे के बाहर ये सब देखकर आपस में कहते हैं,
नुपुर बहू कितनी अच्छी है, इसे किसी चीज का घमंड और लालच नहीं। घर का सारा काम खत्म करके श्लोक के साथ देर रात बैठकर उसकी पढ़ाई पर ध्यान रखती है।
आजकल के बच्चों को यही तो चाहिए कि जब वो पढ़ाई कर रहे हो तो उनके माँ या बाप उनके आसपास रहे। अक्सर माँ बाप से मिला हुआ सहारा हर बच्चे की ताकत बन जाता है। यश दिन भर एसी वाले कमरे में आराम से बैठकर कंप्यूटर पर वीडियो गेम खेलता है और जब भी कोई दरवाज़ा खोलकर कमरे में आता तो वो फौरन अपने हाथ में किताब ले लेता और पढ़ने का नाटक करता। और उसके माता पिता यानी कनिका और शान को लगता कि यश तो भाई पढ़ाई कर रहा है।
अरे मेरा रॉक स्टार अब तक पढ़ाई कर रहा है। ये देखो यश, मैं तुम्हारे लिए ये आईपैड लाया हूँ, इससे तुम अपनी ऑनलाइन ट्यूशन क्लासेस अटेंड कर सकते हो और तो और ई बुक्स के जरिए अपने पर्सनल नोट्स को इसमें सेव कर सकते हो। वाह, thank you so much पापा।
You are the best dad in the world. मैं इस आईपैड का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई के लिए ही करूंगा। Thanks mummy.
शान और कविता यश को बहुत लाड़ प्यार और दुलार से पालते हैं, उसकी हर एक ज़रूरत को तुरंत पूरा करते हैं। वहीं जेठ जेठानी नुपुर और विवेक दोनों भी श्लोक को टाइम और प्यार देते हैं। कनिका तो दिन में सिर्फ एक बार ही यश से मिलती है, बाकी टाइम अपनी सहेलियों के साथ सैर सपाटा करती रहती है। और नुपुर को अकड़ दिखाना तो कनिका का रोज का ही हो जाता है। माँ जी, पापा जी, आज श्लोक के स्कूल में नृत्य प्रतियोगिता है, श्लोक ने भी हिस्सा लिया है, आप दोनों चलोगे ना? विवेक जी ऑफिस से सीधे स्कूल में ही पहुंच रहे हैं। कनिका, तुम और देवर जी भी आओगे तो श्लोक को अच्छा लगेगा।
Are you out of your mind जेठानी जी? आपको पता है ना मेरा बेटा शहर की टॉप और नंबर 1 स्कूल में पढ़ने जाता है। <laughs> तो अब आप ही बताइए, इतने बड़े स्कूल में पढ़ने जाने वाले बच्चे की माँ श्लोक की घटिया स्कूल जैसी जगह पर जाएगी क्या? एक तो वो बहुत छोटी होगी और वहाँ भीड़ होगी, वो भी सारे मिडिल क्लास लोगों की। I am so sorry, शान और मैं तो नहीं आ पाएंगे। चूडल्स।
इतना कहकर कनिका एटीट्यूड में वहां से चली जाती है और नूपुर को इस बात का बहुत बुरा लगता है।
नुपुर बहू, तुम कनिका बहू की बात पर ध्यान मत दो, तुम्हें तो पता है ना वो कैसी है। तो ऐसे लोगों की बातों को एक कान से सुनकर दूसरे कान से बाहर निकाल देना चाहिए।
एक तरफ रात भर जागकर नुपुर और श्लोक साथ में मिलकर श्लोक का विज्ञान का प्रोजेक्ट मॉडल बनाते हैं, वहीं यश की एग्जाम के दिनों में कनिका उस पर जरा भी ध्यान नहीं देती और घर में एक तरफ यश फेल हो जाता है तो दूसरी तरफ श्लोक कई ज्यादा नंबर से पास हो जाता है।
दादी दादू, ये लीजिए मिठाई, मैं पास हो गया हूँ। मैं फेल हो गया।
श्लोक की खुशियों को देखकर कनिका को फिर से बहुत ज्यादा जलन होती है, लेकिन यश के फेल होने के बावजूद कनिका और शान उससे कुछ नहीं कहते, ऊपर से और बिगाड़ते हैं, जिसके कारण वो बहुत बदतमीज होते जाता है और दिन ब दिन बड़ों के साथ उल्टा बोलने लगता है।
नहीं दूंगी का क्या मतलब है मम्मी? मुझे नहीं पता, आपको मुझे पैसे देने ही होंगे, वरना मैं आज के बाद आपसे और पापा से कभी बात नहीं करूंगा। बहुत हो गया आप दोनों का drama.
Yash, mind your language. तुम अपनी उम्र के किसी दोस्त से नहीं, अपनी माँ से बात कर रहे हो। सब देख रहे, तमीज से पेश आओ।
क्या तमीज से पेश आओ?